नमस्कार मीत्रों, मेरा नाम है सीवं कोटेचा, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, ब्रेजा का कम्प्लिट रिविउ, तो चलो शुरू करते हैं, अभी आप जो देख रहे हैं वो ब्रेजा का बेस्पीरियंट एलेक्साई है, स्टार्टिंग प्राइस आठ ला स्टार्टिंग प्रेजा करते हैं, तो चलो पहले फ्रांस से सरुवाद करते हैं, क्रोम ग्रिल, क्रोम में मारूती सुजू की का लोबो, हेलोजन प्रोजेक्टर हेड लेम, और आपको फोक लेम की जगा दी गई है, आप डिलर्शीप या आप्टर मार्किट में इंस्टोल करवा सकते हैं, वाइपर, तो चलो साइट प्रोफल की बात कर लेते हैं, तो पहले में आपको डाइमेंशन बता देता हूँ, लेंद 3.9, वीथ 1.7, आइट 1.6, वीलबेस 2.5, सुहलाइज के टायर मिलते हैं, फ्रंट में दिस ब्रेक मिलती हैं, और रियर में डम ब्रेक मिलती हैं, बोडी कलर में डॉर हिंडल, बोडी कलर में ORBM और ORBM पे टर्न इंडिकेटर, और ORBM आपको हट से ही फोल्ड करने पड़ेंगे, साइड ब्लेक ट्लाइडिंग, तो चलो रियर प्रोफाल की बात कर लेते हैं, क्रोम में ब्रेजा की बेजिंग, क्रोम में मारोती सुजू की का लोबो, और इसमें रियर डीफ होकर यह वाइपर नहीं मिलता है, हाई माउट एर स्टोप लेम, साखफिक एंटीन, फोर रिवे स्पार्किंग सेंसर, रियर रिफ्लेक्टर, एल एडे टेल डेम, स्मार्ट हाईब्रिट की बेजिंग, तो चलो बूट खोल के देख लेते हैं, 328 लिटर का बूट स्पेस मिलता है, और बूट में वे एसी दोनों साइज जगा दी गई है, तो चलो रियर पेसिंजर साइड डोर खोल के देखते हैं, रियर पावर विंडो स्वीच, रियर बूटर होल्डर, और इसमें आपको स्पीकर की जगा दी गई है, आप डिलर्शिप या आप्टर मार्केट में इंस्टोल करवा सकते हैं, इतना लेग रूम मिलता है, और थाई सपोर इतना मिलता है, और हेड रूम इतना मिलता है, रियर एस इवेंट, हेलो जनके बिन लेंप, और रियर में आपको हेड रेस नहीं मिलते हैं, तो चलो फ्रेंट ड्राइवर डॉर खोल के देखते हैं, और फोर पावर विंडो के कंट्रोल, ड्राइवर साइड आपको वोटो मिलता है, और इलेक्ट्रिकल अग्जेस्टेबल ओर अर्बीयम के कंट्रोल, बोटन होल्डर, अब ड्राइवर सेड से पाके पिछे कर सकते हैं, Smart Hybrid को आप यहां से ओप कर सकते है और Traction Control आप यहां से ओप कर सकते है Light Adjustment एसी दो रिमोट की मिलती है Lock Button and Lock Button और एसा इंस्टूमेंट क्लस्टर मिलता है और बीच में एक छोटी सी डिस्प्ले दी गई है जो दिखाती है कि आपका कौन सा दर्वाजा खुला है वो Range, Kilometer, Mileage, Coolant Temperature आपका Fuel का Level कितना है वो Time और कुछ Information आप Music System, Aftermarket या इंस्टूल करवा सकते है यहां आपको सारा Hot Plastic मिलता है Rear View Mirror Co Driver साइज सान वाइजर यहां आपको Community Mirror नहीं मिलता है Driver साइज सान वाइजर यहां पर आपको टिकेट होल्डर दिया गया है Manual AC 5-speed manual transmission और एक्रिवेस Glove Box Agile Light Switch Handbrake 2 Cup Holder और यहां थोड़ी जगा दी गई है आप अपना कुछ सामान रख सकते है वाइपर गंटोल Headlight गंटोल और टीट आप स्टेरिंग कर सकते हैं Telescopic का उप्शन नहीं मिलता है Flat Bottom स्टेरिंग और यहां आपको टीटर की भी जगा दी गई है Aftermarket या डीलर्शिप में आप इंस्टोल करवा सकते हैं तो चलो एंजिन देख लेते हैं एंजिन 1462 cc पावर 75 kW और डोक 136 Nm तो हमारे यह वीडियो कैसा लगा कोमेट में जरूर बताइए क्योंदे मात्राव